Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
हाय, मैं हूं हरीम। दिन के 2:30 बज चुके हैं और भूख भी लगी है, तो आइए देखते हैं क्या है आज lunch box में। lunch box में एक और स्वाद है, वो है दोस्ती का। गुपचुप तरीके से Nick Jonas के साथ सगाई की खबर से प्रियंका की दोस्त Kangana Ranaut नाराज हैं। अगली खबर शादी के लड्डू से जुड़ी है। ऋतिक रोशन की अपनी एक्स वाइफ सुजैन और बच्चों के साथ फिल्म देखने की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसके बाद उनकी फिर से शादी की खबरें उड़ने लगी हैं। lunch box में सबसे पहले बात उस खास डिश की जो कभी कभार बनती है और जिसे खाने का बेसब्री से इंतजार रहता है। ठीक उसी तरह जैसे स्क्रीन पर एक साथ खास जोड़ी का इंतजार उनके फैंस को रहता है, यानी सलमान और कटरीना। बात सलमान खान की आने वाली फिल्म भारत की हो रही है, जिसमें Priyanka Chopra के बाहर होने के बाद कटरीना के आने की चर्चा हो रही है।
लंबे समय तक चर्चा रही कि Priyanka Chopra भारत से हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं, लेकिन प्रियंका ने Nick Jonas से सगाई के बाद अचानक फिल्म छोड़ दी और अब कहा जा रहा है कि कटरीना कैफ प्रियंका की जगह लेने वाली हैं। प्रियंका ने जिस तरह से आखिरी समय में अपना नाम वापस लिया, उससे फिल्म भारत के सह निर्माता अतुल अग्निहोत्री और उनकी पत्नी अलवीरा को बड़ा झटका लगा। अतुल की पत्नी अलवीरा सलमान की बहन है और उनकी कटरीना से भी अच्छी दोस्ती है, इसलिए चर्चा है कि उन्होंने फिल्म भारत में सलमान के अपोजिट कटरीना को मुख्य भूमिका देने का मन बना लिया। इस बीच फिल्म भारत के डायरेक्टर अली अब्बास जफर ने भी ट्वीट कर कहा कि वो भारत की हीरोइन के बारे में जल्द ही घोषणा करेंगे। हाँ हाँ हाँ, हम भारत की हीरोइन के नाम का जल्द ही ऐलान करेंगे। हम लगातार बिना रुके शूटिंग कर रहे हैं और साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय तारीखों पर भी काम कर रहे हैं। सलमान के पिता सलीम खान प्रियंका के अचानक फिल्म छोड़ने पर नाराजगी जाहिर कर चुके हैं। जो कुछ भी हुआ देखते हैं। प्रियंका भारत में काम नहीं कर रही हैं, ये उनकी मर्जी है। हमारी इंडस्ट्री में ऐसा होता है, कोई भी आ जाएगा, बहुत सारे लोग हैं। इससे पहले जैसे ही प्रियंका ने निक से सगाई के बाद फिल्म भारत में काम न करने का फैसला किया, तुरंत ही भारत के लिए नई हीरोइन के नाम पर चर्चा शुरू हो गई। कहा जा रहा है कि कटरीना के साथ अनुष्का शर्मा और करीना कपूर के नाम पर भी चर्चा हुई, लेकिन अनुष्का और करीना के साथ लगातार तारीखें न मिलने का मुद्दा आड़े आ गया। इसके बाद कटरीना पर सभी की नजरें जा टिकी। वैसे भारत की हीरोइन को लेकर सोशल मीडिया में चर्चा कितनी गर्म है, इस पर कॉमेडियन सुनील ग्रोवर ने भी चुटकी ली है।
हेलो, मेरे को खबर आई है कि, oh sorry, I will speak English today because it is important to speak in English for this message. I got to know कि the heroine of Bharat people are needed. So I want to apply to the director, Mr. Ali Abbas Zafar. Please take me the heroine of the film because I will do justice. Yeah.
And कितने प्रतिशत भारतीय चाहते हैं कि मैं भारत की हीरोइन बनूं? भारत, I love you चलो।
और lunch box में अब बात एक चटपटी और मसालेदार डिश की। खबर है कि ऋतिक और सुजैन फिर से शादी कर सकते हैं। हालांकि दोनों की तरफ से फिलहाल कोई बयान नहीं आया है, लेकिन तलाक के बाद एक बार फिर से दोनों को साथ देखकर लोग अटकलें जरूर लगा रहे हैं।
मुंबई में ऋतिक रोशन के दोनों बेटे रिहान और रिदान एक सिनेमा हॉल से बाहर आते दिखाई दिए। दोनों के पीछे उनकी मम्मी सुजैन भी दिखी। सुजैन ने ग्रीन और ब्लू कलर की कैजुअल ड्रेस पहन रखी थी, जबकि ऋतिक रोशन भी कैजुअल में ही दिखे। बच्चों के साथ सिनेमा हॉल से निकली सुजैन कैमरे से बचकर जल्द से जल्द कार में बैठना चाहती थी, लेकिन ऋतिक कुछ देर के लिए रुके और उन्होंने कैमरे के लिए।
Come on, Rudan, you can do it!
You can do this, Rudan!
रोशनी मिली अब राह में है एक दिलकशी सी बरसी।
इस एडवेंचर टूर के समय ऋतिक अपने बेटों के साथ फिल्म जिंदगी ना मिलेगी दोबारा स्टाइल में खुली गाड़ी में घूमते दिखाई दिए।
अब जिंदगी पे है जिंदगी सी बरसी।
और ग्रीस की गलियों में स्कूटर चलाते हुए अपने बेटों को शहर को करीब से दिखाने की कोशिश करते हुए भी दिखाई दिए। इसके अलावा ऋतिक ने अपने बेटों को बंजी जंपिंग करवाकर उनका डर दूर करने की कोशिश की।
3, 2, 1, jump when you get there.
वहीं उन्हें बर्फीले पानी और ट्रैकिंग भी करवाई।
You can do it!
You can do this, Rudan!
हालांकि बताया जा रहा है कि सुजैन भी इस ट्रिप में ऋतिक के साथ गई थी, लेकिन दोनों एक दूसरे की तस्वीर शेयर करने से बचते दिखाई दिए थे। लेकिन सुजैन ने अपने बेटों के साथ कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर।
चलिए घूमने फिरने की बातें तो हो गई, अब आइसक्रीम की बात कर लें। क्या आइसक्रीम खाकर फिट रहा जा सकता है? हो सकता है सवाल थोड़ा मुश्किल हो, लेकिन इसका आसान जवाब दे रही हैं शिल्पा शेट्टी, जो जमकर आइसक्रीम खाती हैं और जिम और योगा करके अपनी सारी कैलोरीज बर्न कर देती हैं।
Hello guys. I can't have it in one go, but enjoy.
अरे
Is Sunday binge time! Amazing. Enjoy your Sunday, guys.
Ice cream, वो भी शिल्पा शेट्टी के हाथों में, और वो भी मैंगो क्रीम फ्लेवर वाली। भले ही आइसक्रीम हाई कैलोरी वाली थी, लेकिन फिर भी शिल्पा शेट्टी खुद को रोक नहीं पा रही थी। जिस वक्त आइसक्रीम को देखकर शिल्पा के मुंह में पानी आ रहा था, उसी वक्त उनका बेटा छिपकर उनको आइसक्रीम खाते हुए देख रहा था। लेकिन फिर वो भी आया और दोनों ने मिलकर आइसक्रीम का लुत्फ उठाया।
It's a mango flavored one.
बात थोड़ी चौंकाने वाली लगे, लेकिन फिटनेस को लेकर एक्टिव रहने वाली शिल्पा शेट्टी खाने पीने को लेकर भी काफी क्रेजी हैं और इसका अंदाजा उनके सोशल मीडिया अकाउंट को देखकर लगाया जा सकता है। इसमें शिल्पा तरह तरह की डिशेस को टेस्ट करते हुए नजर आती हैं।
Saag and white makhan. The great Indian diet.
वैसे तो शिल्पा लजीज खाने को देखकर कहीं भी खुद को रोक नहीं पाती, लेकिन संडे का दिन उनके लिए बहुत खास होता है, क्योंकि इस दिन वो अपनी पसंद की अलग अलग तरह की आइसक्रीम्स के साथ एक्सपेरिमेंट करती हैं।
Yum. Oh my god.
Shilpa Shetty आजकल यूरोप घूमने गई हुई हैं और वहां भी उनकी आइसक्रीम को लेकर दीवानगी देखी जा सकती है। यहां शिल्पा आइसक्रीम खाते हुए लोगों को सेहत का ख्याल रखने की हिदायत भी देती हैं। हालांकि शिल्पा शेट्टी आइसक्रीम खाते हुए जो वीडियो शेयर करती हैं, उनमें से कुछ में उनके साथ कुछ खास लोग भी दिखाई देते हैं। ऐसे ही एक वीडियो में शिल्पा के साथ सचिन तेंदुलकर की बेटी सारा भी आइसक्रीम खाती हुई नजर आई।
It's not bad. No, mine is really good. Maybe you should try some of mine. Sunday binge, guys! Sunday binge.
In videos में आइसक्रीम को लेकर उनकी दीवानगी तो नजर आती ही है, लेकिन कुछ सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि आखिर आइसक्रीम की दीवानी शिल्पा अपनी फिगर का ख्याल कैसे रखती हैं। शिल्पा भले ही हर संडे को आइसक्रीम खाती हुई नजर आती हूँ, लेकिन इसके बावजूद वो फिटनेस के साथ कोई लापरवाही नहीं बरतती। पति और बच्चे के साथ घूमने गई शिल्पा यहाँ भी जॉगिंग और एडवेंचर गेम खेलती हुई नजर आई।
It's coming home!
Shilpa Shetty की जमकर खाने पीने की आदत और फिटनेस के लिए घंटों जिम में पसीना बहाने की आदत के दीवाने उनके फैन ही नहीं, बल्कि उनकी बहन शमिता शेट्टी भी हैं, जो अक्सर उनके खाने पीने के शौक का हिस्सा बनती हैं।
Happy Makar Sankranti! But what was I doing under the table? I don't know. I have no idea. What the heck? Happy Makar Sankranti! Dil gud gaya, gol gol bola.
तो कहा जा सकता है कि शिल्पा जमकर खाती हैं और जमकर जिम में पसीना बहा कर आती हैं।
तो lunch box में आइसक्रीम तो खा ली, अब थोड़े शेक्स पी लेते हैं।
संजय दत्त आज 59 साल के हो चुके हैं। बीती रात उन्होंने मुंबई में अपने परिवार और दोस्तों के साथ बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट की। सोनम कपूर ने पति आनंद आहूजा के 35वें बर्थडे पर इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर के साथ आनंद के नाम स्पेशल मैसेज लिखा। जन्मदिन पर सोनम की बहन रिया कपूर ने जूतों के शौकीन आनंद को एक फूलों से बना जूता गिफ्ट किया। वरुण धवन अपनी गर्लफ्रेंड नताशा दलाल के साथ छुट्टियां मनाने के लिए लंदन रवाना हो गए। दोनों साथ में मुंबई एयरपोर्ट पर दिखे। अनिल कपूर ने हालिया release film Mission Impossible Fallout की सफलता के लिए टॉम क्रूज को बधाई देते हुए कहा कि हॉलीवुड स्टार क्रूज के लिए कोई भी मिशन असंभव नहीं है। सिंगर हर्षदीप ने सोशल मीडिया पर अपना एक नया वीडियो जारी किया है जिसमें वो एक गाना गाती नजर आ रही हैं। हालांकि उनके दोस्त उन्हें गाने के बीच परेशान कर रहे हैं।
जिंदड़ी बेहाल है, दिल ये बेचैन वे, रस्ते रस्ते पे नैन वे, जिंदड़ी बेहाल है।
और lunch box में अगली खबर शादी के लड्डू से जुड़ी है जो 2.5 महीने बाद भी बिल्कुल ताजा है। सोनम कपूर और आनंद आहूजा की शादी को 2 महीने से ज्यादा का वक्त बीत चुका है, लेकिन दोनों का रिश्ता वक्त के साथ और भी ज्यादा मीठा और मजबूत होता जा रहा है।
मुंबई के बांद्रा में साथ पहुंचे आनंद आहूजा और सोनम कपूर को मीडिया पर्सन ने साथ में एक तस्वीर खिंचवाने के लिए कहा, जिसके बाद आनंद ने सोनम को सड़क पर ही गोद में उठा लिया। हालांकि सोनम भी शायद इसके लिए तैयार न थी और जल्द ही ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। इसके अलावा सोनम और आनंद का एक और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें आनंद घुटने के बल जमीन पर बैठकर सोनम को जूते पहना रहे हैं। ये तस्वीर आनंद आहूजा के नए खुले स्टोर की है, जहां सोनम जूते ट्राई करती दिखी। इस बीच आनंद आहूजा जमीन पर बैठकर सोनम के जूतों के फीते बांधते दिखाई दिए। वीडियो में दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जा रहा है। सोनम की शादी को अभी 2.5 महीने ही हुए हैं। आनंद ज्यादातर दिल्ली में रहते हैं और सोनम मुंबई में। काम का प्रेशर इतना कि कई बार हफ्तों एक दूसरे का चेहरा तक नहीं देख पाते। दोनों अलग अलग शहरों में काम कर रहे हों तो मैनेज करना और भी मुश्किल हो जाता है। हाल ही में एक अखबार को दिए इंटरव्यू में आनंद ने बताया कि जब शादी की बात आती है तो छोटी चीजें भी बहुत मायने रखती हैं। हम भले ही अलग टाइम जोन में हों, लेकिन स्काइप पर खाना साथ में ही खाते हैं। हम इस बात का भी ध्यान रखते हैं कि हम एक दूसरे से मिले बिना 2 हफ्ते से ज्यादा का वक्त ना बीते। साफ है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप कैसे काम कर सकती है, सोनम और आनंद ये अच्छी तरह से जानते हैं। सोनम और आनंद अपनी प्रोफेशनल कमिटमेंट के बावजूद एक दूसरे के लिए समय निकाल ही लेते हैं।
चलिए मीठे से लड्डू के बाद बात सिजलर्स की, जो Kangana Ranaut के गुस्से से और भी ज्यादा गर्म हो गया है, क्योंकि Priyanka Chopra की खास दोस्त Kangana Ranaut उनकी सगाई की बात छिपाने से नाराज है। कंगना को गुस्सा इस बात का है कि प्रियंका उन्हें सगाई में बुलाती या ना बुलाती, कम से कम सगाई की खबर तो दे देती।
Priyanka Chopra की सगाई की इन तस्वीरों ने उनके चाहने वालों को जोर का झटका धीरे से दिया था। प्रियंका ने अपने जन्मदिन 18 जुलाई को जब अपने दोस्त Nick Jonas से सगाई की तो उनकी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में उनकी करीबी दोस्त Kangana Ranaut हैरत में पड़ गई। मुंबई में कंगना और प्रियंका को एक दूसरे का खास दोस्त माना जाता है। दोनों को कई कार्यक्रमों में एक दूसरे के साथ देखा जा चुका है। कंगना तो कई बार प्रियंका को अपना आदर्श बता चुकी हैं।
आज जो गाना चलाया था वो फैशन का चलाया था, तो मुझे मेरे वो बहुत पुराने दिन, I was I think 19 और 20, मैं बहुत छोटी थी और मैं अपने दोस्तों को बता रही थी कि प्रियंका जब सेट पे आती थी, I used to get so star struck because she was the superstar on sets और हम लोग सब मॉडल्स ऐसे, I used to be with models, हम लोग ऐसे छुप छुप के प्रियंका को देखते थे। सो या मुझे वो सारे दिन याद आ गए। So I think that time was the time when I walked on the ramp for the first time.
लेकिन जिन Priyanka Chopra को कंगना अपना दोस्त मानती हैं, जब उनकी सगाई की खबर कंगना को मीडिया के जरिए मिली तो उन्होंने अपनी नाराजगी जाहिर करने में देर नहीं की। अच्छा, वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं, उन्होंने मुझे नहीं बताया तो फिर मैं खफा हूँ। कंगना भले ही प्रियंका की सगाई की खबर न मिलने से खफा हूँ, लेकिन प्रियंका अपने मंगेतर Nick Jonas को लेकर ब्रिटेन के प्रिंस हैरी और प्रिंसेस मेगन मार्कल से मिलवाने पहुंच गई। मेगन मार्कल और Priyanka Chopra की दोस्ती की खबरें अमेरिकी और ब्रिटिश मीडिया में आती रहती हैं। प्रिंस हैरी और मेगन की शादी में भी प्रियंका को न्योता दिया गया था, जिसमें प्रियंका की ड्रेस पर सोशल मीडिया में बड़ी चर्चा हुई थी। शायद इसीलिए ब्रिटिश शाही जोड़े से बढ़ती अपनी दोस्ती की अहमियत समझते हुए प्रियंका ने Nick Jonas के साथ प्रिंस और प्रिंसेस से मुलाकात की। वैसे प्रियंका लंदन से न्यूयॉर्क पहुंच गई हैं और उम्मीद है कि अपने दोस्तों को अपनी शादी में जरूर बुलाएंगी।